ऑनरेबल Supreme Court का जो तीसरा direction है वो है कि जब भी Maintenance अवार्ड होता है तो वो किस डेट से दिया जाए, पिटीशन के फाइलिंग के डेट से या फिर ऑर्डर के डेट से। मान लीजिए कि एक वाइफ ने 2018 अगस्त में एक Maintenance फाइल किया है। अब Maintenance केस को डिस्पोज होने में समय लगता है, 2 साल, 3 साल, 4 साल, कुछ भी समय लग सकता है। तो मान लीजिए एक वाइफ ने 2018 अगस्त में एक Maintenance फाइल किया है और उसका फाइनल डिसीजन जो है वो 2020 में आता है। तो अब जो Maintenance Husband को देना होगा वो कब से देना होगा, डेट ऑफ फाइलिंग से या फिर जब ऑर्डर आया है उस डेट से। अब इस संबंध में बहुत सारे कंफ्लिक्टिंग judgements आ रहे थे ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के। कुछ कोर्ट्स का मानना था कि Husband को जो Maintenance है वो पेएबल होगा from the date of filing of that maintenance petition. कुछ कोर्ट्स का कहना था कि जब Husband को समन इशू हो जाएगा और जब Husband जो है वो समन रिसीव कर लेगा, so from the date of receiving that summon maintenance लागू होगा। कुछ कोर्ट्स का यह भी कहना था कि जब कोर्ट फाइनल ऑर्डर दे रहा है तो from the date of order maintenance payable होगा। अब इस इशू को सेटल करते हुए ऑनरेबल Supreme Court ने क्लियर कट direction दिया है कि Maintenance जो है वो पेएबल होगा from the date of filing of the maintenance petition. यानी कि अगस्त 2018 में अगर किसी ने Maintenance फाइल किया है और उसका डिस्पोजल 2020 में हो रहा है तो जो Maintenance पेएबल होगा वो होगा from the date of filing that petition. यानी कि अगर किसी ने अगस्त 2018 में वो पिटीशन फाइल किया है तो Husband को जो Maintenance पेएबल होगा वो होगा अगस्त 2018 से। इस संबंध में भी बहुत सारे कंफ्लिक्टिंग judgements थे, so finally honourable Supreme Court ने इस इशू को भी सेटल कर दिया।